Hello everyone, welcome to Mobitech Institute. आप सबके सपोर्ट से आज MOBITECH INSTITUTE को अठारह साल हो चुके हैं। इस खुशी के मौके पर हम एक स्पेशल अपॉर्चुनिटी लाए हैं, जो एक वीक के अंदर हमारा ऑनलाइन कोर्स परचेस करेगा उसे पच्चीस परसेंट ऑफ कूपन दिया जाएगा। तो अगर आपने अभी तक कोर्स नहीं लिया तो अब ले लीजिए। Thank you.
एक चीज़ आप दिमाग में बिठा लो कि जहाँ पे आपका पावर ऑन रीसेट बन जाता है, इसका मतलब आपकी पावर सीक्वेंस पूरी तरह ओके है। वहाँ पे आपको ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट भी डाउट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपका पावर ऑन रीसेट तभी बनेगा जब आपकी पावर आईसी में से सारी सप्लाई ओके है। यानी कि इस सॉरी ये वाली नहीं, P M I eight nine five three I C, उसके अंदर आपको कहीं भी देखने की ज़रूरत नहीं है। अभी आपको जो काम करना है वो C P U E M C का साइड करना है और उसके भी इसी तरह के टेस्ट पॉइंट है। अगर वो देख लोगे आपको समझ में आ जाएगा कि आपका सी पी यू फॉल्टी है या आपका power sorry E M C faulty है, ये भी डिसाइड हो जाता है। लेकिन सबसे पहले हमें ये देखना है कि हमारी अगर कोई सप्लाई हम जैसे हम पावर को ट्रिगर करते हैं और अगर हमारा पावर ऑन रिसेट नहीं बन रहा है, उससे पहले ही हमारा वोल्टेज जो है वो डाउन हो जा रहा है, तो डेफिनेटली आपकी इस सीक्वेंस में कहीं गड़बड़ है, आपके कोई आउटपुट में गड़बड़ है, जिसकी वजह से आपका फ़ोन जो है वो सप्लाई को छोड़ दे रहा है। अगर आपकी सप्लाई ओके हो जाती है तो पावर ऑन रिसेट आपको वन पॉइंट एट वोल्टेज आएगा जाएगा आएगा जाएगा, इस तरह से आपको दिखाएगा। तो उस तरह से आपको पता चल जाता है कि आपका फ़ोन जो है उसकी power I C power on reset बना रही है, लेकिन सीपीयू पावर होल्ड नहीं करवा रहा है। यानी कि सीपीयू या तो खुद ही फॉल्टी है या सीपीयू जो है वो कोई और एरर ले रहा है, जिसकी वजह से आपका पावर होल्ड नहीं करवा रहा है। तो यहाँ से आप जो है वो पास हो गए, यानी कि पहली कंडीशन से निकल के आप दूसरी कंडीशन में आए, दूसरी कंडीशन में से निकल के आप तीसरी कंडीशन के अंदर पहुंच गए। तो इस हिसाब से आप फॉल्ट को फाइंड कर सकते हो। अब इसके जब आपका पावर पीएस होल्ड जब हो जाता है, यानी कि पावर ऑन होल्ड आपका जब हो जाता है, तो आपकी सारी boot sequence जो है वो ऑन हो जाती है और उसके बाद जो है वो सारे के सारे सॉफ्टवेयर ऑपरेशन रहते हैं और फिर जो आपका फ़ोन है वो सॉफ्टवेयर के कंट्रोल में चला जाता है। पावर ऑन रिसेट भी बन गया, पावर होल्ड भी बन गया। तो ऐसी कंडीशन में आपका फ़ोन जो है वो अगर बंद है तो फिर वो सॉफ्टवेयर की साइड से बंद है, हार्डवेयरली उसमें कोई इश्यू नहीं है। और ये फॉल्ट को कैसे फाइंड करना है वो मैं आपको आगे बताता हूँ। तो दोस्तों हमने ये देखा कि पावर सीक्वेंस जो है वो किस तरह से काम करती है और कितनी चीज़ें कंप्लीट होने के बाद पावर सीक्वेंस ओके है या नहीं, ये हम पता लगा सकते हैं। अब मैं आपको पहले से बता देता हूँ कि जैसे सपोज़ यहाँ पे ये P M I eight nine five three I C दिया है, इसके अंदर मैंने सारे इनपुट जो है वो दे दिए हैं, यानी कि वी पी एच पावर है, V reg S three S four की सप्लाई जो इसी आई सी में से निकल के यही वाली आई सी में आई है वो भी मैंने दिखा दिए, सारे के सारे इनपुट बन गए। और आउटपुट के अंदर जो हमारी सीक्वेंस बननी थी वो सीक्वेंस बन हो बन, बनने लगेगी। लेकिन सबसे पहले हमें चेक करना होता है कीपैड पावर।
यानी कि पावर ऑन स्विच पे हमें सबसे पहले वोल्टेज चेक करना है कि वो वोल्टेज बन रहा है या नहीं। अगर वो वोल्टेज नहीं बन रहा है तो आपको पावर आईसी पे काम करना है। अगर ये वोल्टेज आपका बन रहा है तो थोड़ी देर के लिए मान लीजिए कि आपका पावर आईसी सही है। उसके बाद आपको क्या करना है कि आपको एक और ट्रिगर चेक करना है पावर ऑन का, जो कि हम चार्जर लगा के भी चेक कर सकते हैं, जो कि हमें P M I eight nine five two से मिलता है, सिस्टम ओके पावर गुड वाला। तो ये पावर गुड सिस्टम ओके या कीपैड पावर ऑन, दोनों में से कोई एक भी मिलेगा तभी भी हमारा फ़ोन जो है वो ऑन होना चाहिए। तो ये इतनी कंडीशन हमारी बन गई। उसके बाद पावर स्विच करने के बाद कुछ देर में हमारा पावर ऑन रीसेट बनेगा और ये पावर ऑन रीसेट जो है वो P M I eight nine five two को भी जाएगा और यही वाला जाएगा सी पी यू को भी कि भाई जो है पावर सप्लाई पूरी की पूरी कंप्लीट हो चुकी है, पावर सीक्वेंस ओके हो चुकी है। अब सी पी यू को भी ये रिक्वेस्ट भेजी जाएगी कि आप पावर होल्ड करा दीजिए। और P M I eight nine five two के अंदर भी ये जो है पावर ऑन रीसेट है वो पावर होल्ड बन के जाता है। पावर होल्ड बन के क्यों जाता है कि कुछ सप्लाई जो होती है वो P M I eight nine five two से निकलती है, जैसे डिस्प्ले वगैरह की सप्लाई है या अदर कोई सप्लाई है तो वो P M I eight nine five two के अंदर से निकलती है। तो उसका पावर जो है उसका भी कंट्रोलिंग का काम जो है वो पावर ऑन रीसेट करा के पावर आईसी उसको बता देगी। क्योंकि ये जो आईसी है P M I eight nine five three और फाइव टू, तो इसके अंदर जो boot sequence है वो पूरी P M I eight nine five three के अंदर दी गई है। लेकिन मैं आपको आगे चल के जब बताऊंगा P M six six zero और सिक्स सिक्स जीरो एल है, सिक्स वन फाइव जीरो है, तो ये सारी आईसी के अंदर boot sequence है दोनों फ़ोन दोनों आईसीओ के अंदर मर्ज की हुई है, यानी कि कुछ सप्लाई यहाँ पे बनती है तो कुछ सप्लाई वहाँ पे बनती है। यानी कि सपोज जैसे हमने देखा था कि भाई एस फोर की सप्लाई है वो सबसे पहले पावर कीपैड पावर जब हम प्रेस करते हैं तो सबसे पहले एस फोर की सप्लाई बनती है, फिर एस फोर जो है वो ट्रिगर करता है आ, कुछ पी एम you supply को, या समझिए कि जो सी पी यू की सप्लाई है कोर सप्लाई उसको वो देता है। उसी तरह से अलग अलग जो ट्रिगरिंग है वो होती है। लेकिन क्वालकॉम बेस के अभी के कुछ आईसी के अंदर ऐसा देखा गया है कि P M eight nine five three जो ट्रिगर करेगी वो आ, मतलब सॉरी जो P M main P M है वो चार्जिंग वाली पीएम को भी ट्रिगर करेगी और कुछ सप्लाई वहाँ से भी बनेगी, यानी कि दोनों में ऑल्टरनेट सप्लाई बन रही है। फिर जो सप्लाई दूसरी आईसी में बनेगी, सपोज जैसे हम मान लेते हैं कि पीएम छः सौ साठ एल है वो मेन आईसी है, मेन पावर आईसी है, और पीएम छः सौ साठ जो है वो सेकंड पावर आईसी है। तो पहली जो सप्लाई निकलेगी पीएम छः सौ साठ एल में से वो जाएगी पीएम छः सौ साठ में उसको ट्रिगर करने के लिए, फिर वहाँ से एक सप्लाई निकलेगी जो पीएम छः सौ साठ एल में जाकर ट्रिगर करेगी, और उसी तरह से वन बाय वन ट्रिगरिंग होती है, यानी कि कुछ सप्लाई पीएम छः सौ साठ में से बनती है तो कुछ पीएम छः सौ साठ एल में से बनती है, जो मैं आपको आगे चल के जो है उसका दिखा दूंगा आपको पावर ऑन सीक्वेंस, तो आपको पता चल जाएगा कि उसमें ट्रिगरिंग किस तरह से होती है। लेकिन पहले ये सिंपल तरीका आपने देख लिया है तो वो भी बहुत ईजीली समझ में आ जाएगा, क्योंकि अगर इसके पहले अगर आपने पावर ऑन सीक्वेंस देखा होता तो मुझे यकीन है कि आपको वो चीज़ जो है वो समझ में नहीं आती जो मैंने आपको समझाया। बाद में जो है आपका फंडा क्लियर हो गया होगा। तो ये चीज़ है कि दोनों आईसी यानी कि दोनों पावर आईसी, हम लोग वो तो बोलते हैं कि चार्जिंग आईसी है या डीसी टू डीसी है, लेकिन एक्चुअल में दोनों की दोनों पावर आईसी है। और कई सारे सेट के अंदर ऐसा भी है कि दोनों में पावर सीक्वेंस जो है वो बराबर निकलती है। हालांकि P M I eight nine five three के अंदर पूरी सीक्वेंस यहीं पे है, यहाँ पे कोई सीक्वेंस नहीं है, लेकिन कुछ सप्लाई जो है वो सेकेंडरी सप्लाई यहाँ से भी बनती है, जैसे ग्राफिक वगैरह की है, डिस्प्ले की है या अदर कोई सप्लाई है, तो ऐसी सप्लाई ये यहाँ से बनती है। तो ऐसी सप्लाईयों को भी ऑन कराने का काम भी यहाँ से ही होता है। और जब ये सब ऑन हो जाती है तो उसको होल्ड करवाने का काम भी कौन करता है, पावर आईसी करती है। तो यानी कि पावर आईसी जो है आपका होल्ड कराती है। तो ये चीज़ है कि पावर ऑन रीसेट जो है वो P M I eight nine five three से निकलता है, जो P M I eight nine five two के लिए होल्ड बनता है, और जो पावर ऑन रीसेट के लिए सी पी यू को सिग्नल देता है। अब सी पी यू क्या करता है कि अपने अंदर से पावर होल्ड निकालता है और ये पावर होल्ड निकाल के वो पावर आईसी को देता है कि भाई हाँ, मैंने तुम्हारी सारी सप्लाई जो है वो होल्ड करा दी है। तो यहाँ पे जो है आपका जो फिगर है वो स्टक हो जाएगा। यानी कि कंडीशन क्या बने कि जब सबसे पहले आप डीसी मशीन पे फ़ोन लगा के आप जब स्विच को प्रेस करते हो और आपका फ़ोन जो है वो दस, बीस या तीस एम्पियर लेके अगर कहीं से वापस गिर जाता है, तो ऐसी कंडीशन के अंदर आपका पावर ऑन रीसेट नहीं बन रहा है, तो आपकी समझ लीजिए सेकेंडरी सप्लाई में प्रॉब्लम है, या आपका पावर रीसेट बन गया लेकिन सीपीयू पावर होल्ड नहीं करा रहा है तो सीपीयू के ओर से भी प्रॉब्लम हो सकता है, या आपकी कोई बक सप्लाई में अगर कुछ गड़बड़ रही होगी तो ऐसी कंडीशन में भी पावर सप्लाई जो है वो सीपीयू होल्ड नहीं कराएगा। हालांकि तो पावर ऑन रीसेट भी नहीं बनेगा, तो आपको पता चल जाएगा कि आपका प्रॉब्लम जो है वो कौन सी साइड से है। तो ये एक चीज़ है जो हमेशा आपको ध्यान में रखनी है। और जब आपका पावर ऑन रीसेट भी बन जाएगा, पीएस होल्ड भी बन जाएगा, तो डेफिनेटली आपका फ़ोन जो है वो फिफ्टी के ऊपर चला जाएगा, पचास, पचपन, साठ, पैंसठ, सत्तर, अस्सी कहीं भी जाएगा। और वहाँ पे जब आपका फ़ोन स्टक हो जाता है तो आपको समझ लेना है कि आपकी पावर आईसी की सारी की सारी सप्लाई ओके है, आपका जितना भी क्रिस्टल सर्किट है या आरटीसी सर्किट है ये सारी की सारी ओके है, जब भी आपका पीएस होल्ड जो है वो बना है। तो यानी कि ये साइड पे आपको कहीं भी कोई जगह पे देखने की ज़रूरत नहीं है, अभी सीधा आपको देखना है पीएस होल्ड। तो ये इतनी चीज़ें हैं। अभी मैं आपको एक पहले से पूरा चेकिंग जो है बता देता हूँ कि अगर डेड फ़ोन हमारे पास आता है तो उसको वन बाय वन हम चेक कैसे करते हैं। तो जैसे हमने प्राइमरी सप्लाई के अंदर देखा कि हमारी जो प्राइमरी सप्लाई बनती है वो एक तो बनती है बैटरी से लेकर P M I eight nine five two तक, यानी कि जो हमारी चार्जर आईसी है वहाँ तक। चार्जर आईसी जो है वो वी पी एच सप्लाई बनाता है, तो दो तरीके से बनाता है, या तो वो वीबैट यानी कि बैटरी पावर से लेगा, या वो चार्जिंग का जो आपका वीबस आएगा ये दोनों कंडीशन में वो बनाएगा वी पी एच पावर, यानी कि वी पी एच पावर निकलेगा। उसकी दो कंडीशन हो सकती है, या तो आप बैटरी लगा के भी बस वी पी एच बना सकते हो या फिर आप चार्जर लगा के भी वी पी एच पावर बना सकते हो। तो ये दोनों कंडीशन में जो है आपका वी पी एच पावर जो है वो पहले बनना चाहिए। वी पी एच पावर हमें चेक करना हो तो हम यहाँ पे वी पी एच पावर पे जो बूट बूट कैपेसिटर लगा रहता है उस बूट कैपेसिटर पे आपको दोनों साइड सप्लाई चेक करनी है। अगर यहाँ पे आपकी सप्लाई आ गई तो आपकी आई सी ओके है, आपका बैटरी ओके है, आपका पूरा जो कंडीशन है वो आपका आगे का ओके है। उसके बाद आपको पीछे मुड़ के देखना नहीं है। आपका सीधा पहला चेकिंग पॉइंट है वो ये होना चाहिए कि आपकी बूट कैपेसिटर पे दोनों साइड सप्लाई बनती है या नहीं। तो ये पहली आपकी चेकिंग है कि आपने बूट कैपेसिटर पे चेक कर लिया, अगर दोनों साइड सप्लाई बन गई तो आगे का पूरा सिस्टम आपका ओके है। तो वहाँ पे आपको फिर ये जो चार्जर आई सी है या डी सी टू डी सी है उस पर कोई आपको शक करने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ पे आपकी बूट सप्लाई बन गई मतलब आपका पूरा सिस्टम ओके है। अब यहाँ से हम आगे बढ़ते हैं। उसके बाद ये सप्लाई जो वी पी एच पावर है ये कहाँ पे जाती है, P M I eight nine five three यानी कि मेन पावर आई सी के अंदर। मेन पावर आई सी है वहाँ पे आपको सीधा चेक करना है कहाँ पे, कीपैड पावर पे, क्या आपका कीपैड पे पावर आ रहा है या नहीं। कीपैड पे पावर आ रहा है तो मतलब आप मान लीजिए थोड़ी देर के लिए कि आपकी पावर आई सी है ओके है। अगर नहीं आ रहा है तो सीधा आपको वहाँ पे काम करना है। कीपैड की लाइन को आप चेक करिए या फिर पावर आई सी का बॉल है वो ड्राई सोल्डर हो गया है तो उसको रिबॉल करिए, अगर ख़राब हो गया है तो आई सी आप चेंज करिए, आपका प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा। अगर यहाँ पे आपका सब सही चल रहा है तो आपको आगे बढ़ना है कि आपको वहाँ पे एक पावर गुड सिस्टम वाला भी चेक करना है कि जो कीपैड पावर के लिए है, आप चार्जर लगा के भी देख सकते हो तो आपको पता चल जाएगा कि आपकी कीपैड की लाइन में प्रॉब्लम है या आपका पावर ऑन की लाइन में प्रॉब्लम है। ये दोनों जगह से आप चेक कर सकते हो। इसके बाद आपका पावर ऑन रिसेट बनना चाहिए, यानी कि जब आप पावर स्विच प्रेस करते हो या चार्जर लगाते हो ऐसी कंडीशन में सबसे पहला आपका पावर ऑन रिसेट जो है वो स्विच दबाने के बाद बनना चाहिए। अगर आपका पावर ऑन रिसेट नहीं बन रहा है तो आपकी या तो सेकेंडरी सप्लाई में गड़बड़ है या आपकी पावर आई सी में गड़बड़ है, तभी जो है आपका जो पावर ऑन रिसेट बनना चाहिए वो नहीं बन रहा है। आपका पावर ऑन रिसेट बन गया तो यहाँ तक आपका सभी सिस्टम ओके है। फिर सीधा आपको चेक करना है पी एस होल्ड। ये जो पावर ऑन रिसेट है ये दोनों तरफ जाता है, सी पी यू में भी जाता है और ये P M I eight nine five two में जाता है, तो दोनों जगह मैंने दिखा दिया है। उसके बाद आपका बनेगा पी एस होल्ड जो सी पी यू से बनेगा और पावर आई सी के अंदर आएगा। वहाँ पे भी आपको वन पॉइंट एट वोल्टेज, ये दोनों जगह पे रीसेट पे भी आपको वन पॉइंट एट वोल्टेज मिलेगा, पी एस होल्ड पे भी आपको वन पॉइंट एट वोल्टेज मिलेगा। अगर पी एस होल्ड पे आपका सिस्टम, अगर सपोज मानो कि पावर यहाँ पे पी एस होल्ड नहीं बन रहा है, पावर ऑन रीसेट बन गया तो आपका पावर आई सी ओके है, आपका यहाँ का आगे का सारा चीज़ ओके है, आपकी क्रिस्टल सर्किट ओके है, आपकी boot sequence ओके, सब कुछ ओके है। वहाँ पे आपको कोई शक करने की ज़रूरत नहीं है। पावर ऑन रीसेट बन गया मतलब आपकी पावर आई सी तक की पूरी सप्लाई जो है वो ओके है। और फिर पावर ऑन रीसेट के बाद पी एस नहीं होल्ड नहीं बनता है तो आप सी पी यू के आसपास काम करिए, सी पी यू की सप्लाई चेक करिए या सी पी यू को रिबॉल चेक करिए। ये कंडीशन के अंदर सी पी यू रिबॉल करने से आपका पी एस होल्ड जो है वो बन जाता है ज़्यादातर कंडीशन में।
और <clears throat> सपोज आपका पी एस होल्ड भी बन गया तो आपको आगे कहाँ बढ़ना है। तो जब आपका पी एस होल्ड बन जाता है तो इसका मतलब कि आपका फ़ोन में हार्डवेयरली कोई प्रॉब्लम अभी फ़िलहाल नहीं है, यानी कि आपका जो पावर सीक्वेंस की ओर के boot sequence की ओर से वहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर सीधा आप फ़ोन को ले जाके कंप्यूटर के साथ अटैच करिए। कंप्यूटर के साथ अटैच करोगे आप फ़ोन को, क्वालकॉम बेस का कोई भी फ़ोन होता है उसको जब कंप्यूटर से कनेक्ट करना होता है तो या तो उसमें ई डी एल पॉइंट देना पड़ता है, यानी कि ई डी एल पॉइंट को शॉर्ट करना पड़ता है, या कोई बूट की का यूज़ करना पड़ता है, यानी कि पावर वॉल्यूम अप है या वॉल्यूम डाउन है या वॉल्यूम अप डाउन दोनों है, कोई भी। तो हर फ़ोन के अंदर अलग अलग सिस्टम रहती है, लेकिन कोई भी जो क्वालकॉम बेस का फ़ोन होगा वो कोई ना कोई बूट की से वो आपका फ़ोन जो है वो अटैच होना चाहिए। तो यहाँ पे अगर आपका पावर होल्ड जो है वो भी बन गया है तो आपको पावर सीक्वेंस की ओर से कुछ करना नहीं है, आपको सीधा कंप्यूटर के साथ उसको अटैच करना है। अब यहाँ पे आपकी दो सिस्टम बनेगी। एक सिस्टम ऐसी बनेगी कि अगर सपोज आपका फ़ोन जो है वो आप केबल लगाते हो और सीधा ड्राइवर बन जाता है तो इसका मतलब कि यहाँ पे कुछ गड़बड़ है, क्योंकि आपका जो फ़ोन है यानी कि जो क्वालकॉम बेस का कोई भी फ़ोन है उसको या तो बूट की देनी पड़ती है, प्रेस करनी पड़ती है, या आपको ई डी एल देना पड़ता है। उसके बाद ही आपका फ़ोन जो है वो ड्राइवर लेगा, जो आपका नाइन थाउजेंड एट वाला ड्राइवर लेगा। और अगर ऐसा नहीं हो रहा है और आप सीधा ही केबल लगाते हो और सीधा ड्राइवर बन जा रहा है तो इसका मतलब ये है कि आपके फ़ोन की ई एम एम सी में कुछ ना कुछ गड़बड़ है। तो उसके लिए आपको क्या करना है कि आपके फ़ोन की E
Hello everyone, welcome to Mobitech Institute. आप सबके सपोर्ट से आज MOBITECH INSTITUTE को अठारह साल हो चुके हैं। इस खुशी के मौके पर हम एक स्पेशल अपॉर्चुनिटी लाए हैं, जो एक वीक के अंदर हमारा ऑनलाइन कोर्स परचेस करेगा उसे पच्चीस परसेंट ऑफ कूपन दिया जाएगा। तो अगर आपने अभी तक कोर्स नहीं लिया तो अब ले लीजिए। Thank you.
M M C को काम करने के लिए यहाँ पे कुछ सप्लाई की ज़रूरत होती है, जो कि तीन सप्लाई होती है, V C C, V C C Q और वी डी डी आर जो है वो रैम की सप्लाई है, क्योंकि ई एम सी पी के साथ में रैम जो है वो आपकी साथ में आती है। तो ये तीन सप्लाई जो है वो आपको कंपलसरी मिलना चाहिए। अगर ये नहीं मिलती है तो ऐसी कंडीशन में आपका सी पी यू जो है वो ई एम एम सी का डेटा रीड नहीं कर पाता, यानी कि आपकी ई एम सी लगी है उसका डेटा वो रीड नहीं कर पाएगा और ऐसी कंडीशन में वो अपना खुद का ड्राइवर बना देगा, यानी कि जो आपको ई डी एल देने की ज़रूरत नहीं है, आपका जो बूट की प्रेस करने की ज़रूरत नहीं है, सीधा आप केबल लगाते हो और सीधा ड्राइवर बन जाता है। इसका मतलब कि आपका सी पी यू जो है वो ई एम एम सी की इंफॉर्मेशन को पढ़ नहीं पा रहा है। तो यही कंडीशन के अंदर जो आपका फ़ोन है वो डायरेक्ट ड्राइवर बनाएगा। तो ये चीज़ जो सॉफ्टवेयर करते हैं उनको तो पता होगी, लेकिन जो जो जिन लोगों को सॉफ्टवेयर के बारे में इतना नॉलेज नहीं है तो वो लोग ये चीज़ समझ लें कि जब भी आप केबल लगाते हो और सीधा ड्राइवर लेता है तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका सी पी यू जो है वो ई एम एम सी find नहीं कर पा रहा है, तो वो अपना खुद का ड्राइवर बना रहा है। तो ऐसी कंडीशन में सबसे पहले ये तीन supply V C C, V C C Q, V D D R, ये तीन सप्लाई चेक करनी ज़रूरी है। इसके अलावा कुछ लाइनें ये है serial clock, serial data, reset और सी एम डी, ये चार लाइनें जो है ये आपकी C P U E M M C के साथ कनेक्ट रहती है। तो ये एक लाइन जो है ये ज़रूरी है, चार लाइनें। हालांकि ये सारी लाइनों में इतना गड़बड़ नहीं आता है, लेकिन फिर भी यहाँ पे आपका जो डाउट है वो दोनों तरफ जाता है। अगर सपोज मानिए कि ये वाला जो अगर आपका वोल्टेज नहीं बन रहा है तो भी आपका पावर आईसी तो ओके ही है, पावर आईसी ने तो वोल्टेज बना दिया है, लेकिन यहाँ पे कुछ गड़बड़ की वजह से, क्योंकि ये सारी की सारी एल डी ओ सप्लाई होती है, तो कई बार ऐसा होता है कि आपकी power I C power on reset भी बना देगी, पावर होल्ड भी आपका बन जाएगा, लेकिन ये सप्लाई अगर नहीं आती होगी तो ऐसी कंडीशन में आपको पावर आईसी की ओर से आपको चेकिंग करना है ये तीनों सप्लाई का आउटपुट बन रहा है या नहीं बन रहा है। तो ये यहाँ पे अगर नहीं बन रहा है तो आपको ये ओके करना है। और सपोज ये तीनों सप्लाई बन रही है फिर भी आपका फ़ोन जो है वो डायरेक्ट पोर्ट बना रहा है, तो ऐसी कंडीशन में आपको दो जगह पे डाउट जाएगा। या तो आपकी ई एम एम सी का ये serial data clock reset C M D वाली जो लाइन है सी पी यू के साथ, अगर वो ओपन हो गई है तो भी ऐसा होगा। इसके अलावा कुछ डेटा लाइनें होती है जो कि डेटा ज़ीरो से लेके data one two three, data four, data five, data six और डेटा सेवन, इतनी लाइनें जो होती है ये सी पी यू से ई एम एम सी तक कनेक्टेड होती है। इसके अलावा रैम की तो बहुत सारी लाइनें होती है, लेकिन वो बात की बात है। तो इतनी लाइनें जो है वो कंपलसरी, अगर इसमें से कोई नहीं मिलेगी तो ऐसी कंडीशन के अंदर भी आपका फ़ोन जो है वो डायरेक्ट ड्राइवर लेगा। तो ऐसी कंडीशन में आपकी जो डाउट है ये दोनों तरफ जा सकता है, ये आपकी ई एम एम सी में कुछ प्रोग्राम की गड़बड़ी हो तो भी जाएगा, या आपकी सी पी यू की तरफ से कोई प्रॉब्लम होगा, या कोई वॉल जो है वो ड्राई सोल्डर हो गया होगा, तो ऐसी कंडीशन में ही जाएगा। लेकिन सबसे पहले आप ई एम एम सी को उतारें, ई एम एम सी को उतार के आप इजी जटाक या यू एफ आई जो भी बॉक्स में आप यूज़ करते हो उसके अंदर इसकी प्रोग्रामिंग को चेक करें। इसमें जैसे कोई नाइन्टी परसेंट कंज्यूम वाला मामला हो गया है, या रीड ओनली वाला मेमोरी वाला मामला हो गया है, या कुछ भी गड़बड़ है, आप इसको रिफ्लैश करोगे, रिपार्टीशन करोगे, या जो भी इसमें गड़बड़ होगी वो हम सॉफ्टवेयर के सब्जेक्ट में समझेंगे कि यहाँ पे ई एम एम सी में क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है। तो वो सारी प्रॉब्लम को आप ओके करके आप लगा देंगे तो आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। और अगर यहाँ पे नहीं होता है तो ऐसी कंडीशन में एक बार आपको सी पी यू रिबॉल करके देखना है, और सी पी यू आप रिबॉल करोगे तो डेफिनेटली आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। और अगर आपका रैम का जो कोई सप्लाई जो सी पी यू के साथ अनसोल्डेड है तो ऐसी कंडीशन के अंदर भी आपकी जो ई एम सी है उसमें प्रॉब्लम आ सकती है। तो ऐसी कंडीशन में आपका जो पूरा जो सॉफ्टवेयर वॉफ्टवेयर है वो सब सही लग जाएगा, लेकिन फिर भी आपकी जो आई सी है वो कनेक्ट नहीं होगी, तो ऐसी कंडीशन में बन सकता है। लेकिन आप सी पी यू रिबॉल करोगे तो फिर आपका कोई डाउट वहाँ पे रहेगा नहीं, और ये सारे डाउट जो है आपके यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे। तो अगर ऐसे देखा जाए तो ये पूरे फ़ोन की चेकिंग आ गई यहाँ पे। एक डेड मोबाइल को चेक करने में इतना ही वक्त लगता है, इससे ज़्यादा वक्त नहीं लगता है। आप एक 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 आई सी निकालते हो, कौन सी आई सी में प्रॉब्लम है पता नहीं है, ऐसा उल्टा सुल्टा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है।
सिंपल सी मैटर है। अगर ये डिज़ाइन आपने दिमाग में बिठा ली, ये मैंने कम से कम दस मिनट या पंद्रह मिनट में पूरा समझा दिया है, ये पंद्रह मिनट आपने दिमाग में बिठा ली तो इतना ही टाइम आपको चेकिंग में लगेगा या इससे पाँच दस मिनट ज़्यादा लगेगा। इतने में आपका पूरा फ़ोन जो है वो चेक हो जाएगा कि आपका एग्जैक्टली प्रॉब्लम कहाँ पे है। ये पूरी सिस्टम मैंने यहाँ पे आपको दिखा दी है कि कहाँ कहाँ पे कितनी चीज़ें आपको चेक करनी है, और बहुत सिंपल चीज़ें हैं, इसमें कुछ ज़्यादा वो मगजमारी वाला है नहीं। लेकिन कोई सी पी यू निकालता है, कोई ई एम सी निकालता है, कोई पावर आई सी निकालता है, तो ये इसमें आपका जो टाइम है वो बहुत ही बर्बाद होता है। ऐसा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आप स्टेप बाय स्टेप इतनी चीज़ें चेक करोगे आपको एग्जैक्टली पता चल जाएगा कि कहाँ पे फॉल्ट है। तो बहुत ही नॉर्मल सी चीज़ें होती है ये सब। दूसरी बात ये मैं बता दूं कि यहाँ पे जो क्वालकॉम वाला पावर सप्लाई है वो यहाँ पे ये इसमें मैंने पूरा बता दिया है। और आगे की जो आई सी आई है कुछ, जैसे मैंने आपको बताया कि पी एम छः सौ साठ है, उसका डेटा शीट है और उसका जो पावर सीक्वेंस है वो कैसा है वो मैं आपको आगे दिखाता रहूँगा। और ऐसे वीडियो मैं आपको और भी आगे बहुत सारे देने वाला हूँ, तो उसके लिए आप बेफिक्र रहिए। दूसरी आपको मैं कुछ चीज़ें ऐसी बताने वाला था कि जैसे ये जो है हमारी ये डिजिटल एनालॉग दोनों सर्किट मिक्स है, यानी कि ज़्यादातर जो इसमें है वो एनालॉग सर्किट है। जैसे we bat यहाँ पे आया, वी पी एच बन के निकला, तो ये एनालॉग है, ये सारी एनालॉग है। उसी तरह से क्लॉक सर्किट भी होती है मोबाइल के अंदर, जिसको डिजिटल सर्किट बोला जाता है। और डिजिटल सर्किट की भी इस तरह से पावर सप्लाई होती है। और डिजिटल सर्किट की पावर सप्लाई अटकने से आपका फ़ोन के अंदर लोगो हैंग का प्रॉब्लम आता है। सबसे ज़्यादा जो लोग फंसते हैं वो लोगो हैंग वाले फ़ोन के अंदर प्रॉब्लम में फंसते हैं। तो उसका भी बहुत ही ईजी सॉल्यूशन जो है मैं आपको देने वाला हूँ, जो जो मैं आपको नेक्स्ट सर्किट के अंदर या नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको इसका जो क्रिस्टल सर्किट है वो किस तरह से काम करता है और क्रिस्टल में से जो क्लॉक निकलता है, मास्टर क्लॉक बनता है, वो मास्टर क्लॉक कैसे कैसे जाता है। हमने डेटा क्लॉक वगैरह तो आगे पहले देखा हुआ है कि एक आई टू सी सर्किट कैसे काम करती है। उसके बाद मैंने समझिए कि एस पी आई टेक्नोलॉजी के बारे में भी एक वीडियो दिया था कि जिसके अंदर मैंने मीसो मोसी लाइन के बारे में बताया था, जो कि आगे वाले जो अभी नए नए जो फ़ोन आ रहे हैं उसके अंदर मीसो मोसी का यूज़ जो है वो बहुत सी जगहों पर हुआ है। तो आगे आगे नए नए सेक्शन में डालता रहूँगा, तो उसके अंदर ये सारी चीज़ें मैं आपको अपडेट नया नया देता रहूँगा। लेकिन अभी इसके अंदर क्रिस्टल सर्किट जो है हमारी पूरी की पूरी बाकी है और उस सर्किट को जो है हम समझने वाले हैं नेक्स्ट के अंदर। इसके अलावा एम टी के और सैमसंग के जो फ़ोन है यानी कि एक्साइनो सी पी यू है, उसके अंदर भी बहुत सी चीज़ें अभी हमें ये boot sequence वगैरह समझनी है। जो हालांकि एम टी के और सैमसंग का काफ़ी कुछ मिलता जुलता है, तो वो दो वो दोनों चीज़ें भी हम समझेंगे। हैंग लोगो हैंग लोगो वाले जो प्रॉब्लम होते हैं उसके अंदर कहाँ पे प्रॉब्लम होती है और उसको कैसे फाइंड करना है वो भी मैं आपको बहुत ही ईजी वे में बताने वाला हूँ। तो ये सारी चीज़ें जो है हम अपकमिंग वीडियो में देखेंगे और ऐसी बहुत सी प्रैक्टिकल वीडियो भी मैं आगे चल के डालने वाला हूँ कि जिसके अंदर मैं आपको एक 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 प्रॉब्लम सॉल्व करके आपको उसका वीडियो में देता रहूँगा।
तो आप उसमें देखोगे तो किस तरह से आपको काम करना है, चेकिंग का मेथड क्या होना चाहिए, ये भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। क्योंकि मैंने आपको बोला था कि जैसे ज़्यादातर लोग जो है वो बजर रेंज पे चेक करते हैं लेकिन वैल्यू पे कभी ध्यान नहीं देते हैं। तो ये वैल्यू का महत्व क्या है ये मैं आगे वीडियो डालूंगा और मैं आपको ये वाले जो है वीडियो में आपको आगे चल के दूंगा, जिसके अंदर आपका सारा कन्फ्यूज़न जो है वो क्लियर हो जाएगा। तो ये वीडियो जो है यहाँ पे मैं एंड करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय।